हिमाचल में भारी बारिश के बाद प्रदेश के नदियों ने विक्राल रूप रख लिया है नदियों में जलसर बढ़ने से प्रदेश के कई लाकों में इंसान हो या फरजान वर सभी जिंदगी के जंग लड़ रहे हैं हम आपको तीन जगए के तस्वीरे दिखा रहे हैं जहां प्रदेशासन ने और अस्थानिये लोगों ने रस्क्यू ऑपरेशन चलाया पहली तस्वीर पावंटा साहिब की है जहां 11 लोग नदी में फस गए जिनने प्रदेशासन ने फिलहाल सुरक्षद बाहर निकाल लिया है तो वहीं दूसरी तस्वीर सुंदर नगर की है जहां एक मवेश्ची को लोगों ने प्रदेशासन की मदद से बाहर निकाला जबकि तीसरी तस्वीर की बात करें तो तस्वीर पालंपूर की है जहां एक कुट्टे का रेस्क्यू किया गया कुलमिला कर देखा जाए तो इंसान हुआ फिर जानवर मौसम की मार सब पर बड़ाबर पड़ रही है तो तीन तस्वीरे पाउंटा साहिब सुंदरनगर पालंपूर जहां पर किस तरह से इंसान तो इस बाड़ से इस बारिश से परिश्टान है ही साथी साथ जानवर भी कही न कहीं से इस बाड़ की चपेट में लगा था रहा है तीन सब्सवीरे पौटर साहिप जहां पर 11 लोगू का rescue किया गया दूसरी तबीर जहां पर एक मवीशी का rescue किया गया तो ओहीं तीस्री तबीर पालमपुर की जहां पर एक कुत्ते के rescue के लिए कुट्टे के जिन्दगी को बचाने के लिए किस तरह से लोग अपनी जान को जो किम में डाल रहे हैं उसके बानगी आप सब के सामने है लेटिस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूले बेल आइकन और सबस्क्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल